सो गाइज एक बाब फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टेग अप्स में दोस्तो एवेंजर इतने पावर्फुल होते हैं और अपने गैजट्स की मदद से जिने पहन कर वह खूब कारणामे करते हैं और ऐसे ही कारणा में आरेन में स्पाइडर मेन सूपर मैन और बहुत ज़ादा लोग कर चुके हैं अगर आप इनकी तरह बनना चाहते हैं ऐसे ही सूट और गैजट्स पहन कर खूब धमाल मचाना चाहते हैं तो इस वीडियो में ऐसे गैजट्स जिनके साथ आप रियल में प्लेयर बनके अवेंजर्स की तरह पबजी खेल पाएंगे और अपने दुश्मनों को धूल चटा पाएंगे तो गैजट्स वीडियो की स्टाडिंग होगी फिल विया से सबकी अपनी अपनी कोई ना कोई एक खौप की कार होगी जिसे लेने के लिए आपने कई सबने सजाए होगे और अगर आप फॉर्मूला वन की कारों को रेसिंग में लेकर बहुत ही जादा अट्रक्टिव हो जाते हैं और खुद भी रेसिंग करना चाहते हैं तो उसके सांथ रेसिंग का मजा भी ले सकते हैं या आपको उसी तरह की अपनी सीट पर रोटेट करवाता है और इसके स्टेरिंग को चलाते हुए और आखो पर इसको गैजट को पहने के बाद बिल्कुल रियल की तरह कार रेसिंग दिखने लगी है जो शायद रियल कार रेसिंग में भी नहीं आए और इसके साथ आपके पास वेब पावर हो अपने हाथ से वेब के जरीए दुश्मिनों के टार्गेट कर पाएं तो इस सूट के साथ आप ऐसा कर सकते हैं इसमें अपना जैकेट और अपना हाथ में पहनने वाला गैजेट जिसके बाद आप हमला भी कर सकते हैं और खित के लिए सुरक्षक कवज भी बना सकते हैं यह सूट पहनने में तो आईरन मेंट से भी ज़्यादा कमफर्ट वाला सूट है और इसके हाथ पर लगी हुई वेवपार बिल्कुल एक स्कीद के साथ अपने दूसरे गेम प्लेयर को टच करती है और उन्हें निशाना बनाती है टीवी कंप्यूटर गेम से दूर होकर अगर आप आरन मेंट वाला गेम खेलना चाते हैं और बाबुजी जीसा गेम अगर आप खुद प्लेयर बनकर खेलना चाते हैं तो इस वर्चुलाइजर का इस्तमाल कर सकते हैं जिस पर खड़े होने के बाद आप PUBG के खुद एक प्लेयर हो जाएंगे जो प्लेयर गन चलाता है वागन खुद भी चला पाएंगे और एनिमी को शूट कर पाएंगे जितना तीज आप चलेंगे उतना तीज ही आपका प्लेयर चलेगा जितने accuracy के साफ इस movement पर करेंगे जितने तीज भागेंगे उतना ही आपका प्लेयर भी करेगा यानि आप गेम भी खेल नेंगे और दिन भर के आपकी साथ exercise भी हो जाएगी इसके साथ आप PUBG खेल सकते हैं, GTA दूसरे गेम भी खेल सकते हैं तो अगर आप बैठे बैठे गेम खेल कर परिशान हो चुके हैं तो आप खुब भागे दोड़े और गेम भी खेलिए हमानी इंडिया में गन हर कोई नहीं रख सकता है जिसे भी अपने पास गन रखनी होती उसे license लेना पड़ता है पर इस गन को रखने के लिए आपको किसी भी तरह के license की कोईसर रहते हैं दिखने में यह दूसरी गनों के मुकाबले बहुत ज़्यादा attractive और खतरनाक लगती है अगर आपको कोई दुश्मान इसे निकालते हुए या फिर इस्तमाल करते हुए देख ले तो आपसे दूर भाग जाएगा license वाली गन से तो हम किसी को shoot नहीं कर सकते हैं लेकिन इस गन के साथ हम बहुत को shoot कर सकते हैं और यहार रियल में पूरी तरह से open होने के बाद बहुत साथा खुकार हो जाती है सिर्फ एक बटन से इसे पूरी तरह open किया जा सकता है इसके अंदर चल रही LED लाइटिंग्स इसे और भी ज़्यादा attractive और unique बनाती अगर हम इस कस्तमाल अपने हाथों से गेम खिलने में करते हैं तो फिर भी रियल में आपके पास इसे दे कर कोई नहीं भटकेगा याओ VR मुबाल फोन को हाथ में लेकर हम सुफे पर जमीन पर या फिर कहीं से भी बैट कर गेम खिलते हैं जिसकी वज़े से हम अपने घरवालों से काफी बाते सुधना पड़ती और गेम भी डिस्टर्ब हो जाता है तो जिस भी तरह से छोटे बच्चे तब मस्ती करते हैं उस तरीके से आप इस circular कटीवी ball के gadget में बैट सकते हैं और इसके VR handset को अपने हांखों पर लगा सकते हैं आँखों पर लगाने के बाद आप इस gadget के साथ आप गेम के player हो जाएंगे इस पर बैटे हुए आप जितनी भी movement करते हैं जितना भी घूमते हैं आपका player भी उतनी movement करेगा और उतना ही घूमेगा गेम खेलने के लिए बहुत ही बड़िया चीज है जिसके बाद आपको comfortable sofi की ज़रत नहीं नहीं इतनी भारी वजन वाले आपको sofi के लिए उठाना पड़ेगा क्योंकि यह light weight भी है और इसे बच्चे आसानी से उठा कर एक जगर से दूसरी जगर लेकर जा सकते हैं झाले का लाद हुआतायाले कह भी है जड़िया झाले के लिए... हो यह झाले का लाद ह को झाल झाल